नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका FM Gyaan चैनल पे, जहां पर हम और आप financial and money related video पे बात करते हैं, साथ ही साथ Investment रिलेटेड वीडियो पे बात करते हैं और स्कैम के बारे में भी बात करते हैं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे penny stock का एनालिसिस करेंगे जिसकी कीमत मात्र अट्ठाईस रुपये है और पिछले तीन साल में इसने डेढ़ सौ रुपये, डेढ़ सौ परसेंट तक का Return दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। तो क्यों ये स्टॉक अच्छा है और क्या इसमें आपको इस penny stock को बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, आखिरी में समझेंगे। बाय होल्ड सेल क्या करना है सभी यूजर्स के लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी जानकारी, हमने कुछ समय पहले एक वीडियो बनाया था, अट्ठाईस दिन का फ्री रिचार्ज मिल रहा है पीएम मोदी की तरफ से, व्हाट्सएप पे एक ऐसा मैसेज आ रहा है, तो क्या असलियत में वो रिचार्ज मिलता है कि नहीं मिलता, उस पर लाइव वीडियो हमने बनाई है प्रूफ के साथ और काफ़ी लोगों का प्यार भी मिला है, तो उस वीडियो को जाके जरूर चेकआउट करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं जिस शेयर एनालिसिस के बारे में, उस पर हम आ जाते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं बॉम्बे ब्रॉड, आपको मैं दिखाना चाहूँगा बॉम्बे वायर रोप कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं और इस स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं तो काफ़ी पुरानी कंपनी है, लगभग यहाँ पर अगर हम बात समझें तो अस्सी से नब्बे साल पुरानी कंपनी है और बॉम्बे में मेन इसका हेडक्वार्टर है और इंडिया की one of the largest company है जो वायर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती है, वायर मैन्युफैक्चरिंग करती है। करंट प्राइस जो इसका चल रहा है अट्ठाईस रुपये इकहत्तर पैसे के आसपास पे चल रहा है। इसकी फिफ्टी टू वीक लो और हाई की बात करते हैं अगर हम यहाँ पर, तो फिफ्टी टू वीक लो जो इसका रहा है वो जीरो रुपये तक रहा है और फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें अट्ठाईस रुपये इकहत्तर पैसे, यानी कि अभी अपने फिफ्टी टू वीक हाई के एकदम करीब में है, या यूँ कह सकते हैं करंटली फिफ्टी टू वीक हाई के पास पे ही है। इसके अलावा कुछ की मैट्रिक्स की बात करें कंपनी की तो पीबी रेशियो टू पॉइंट वन जीरो है। सेक्टर पीई की बात करें नाइनटीन पॉइंट फाइव वन है। बुक वैल्यू की बात करें sixteen point thirteen point six eight है। यहाँ पर मार्केट कैप की बात करते हैं कंपनी की तो फिफ्टीन करोड़ का मार्केट कैप है, यानी कि कंपनी का मार्केट कैप काफ़ी छोटा है, अल्ट्रा स्मॉल कंपनी आप कह सकते हैं एक तरह से। उसके बावजूद इसमें क्या खास बात है और क्यों इतना Return दे रही है उसके बारे में अभी हम समझेंगे कुछ की पॉइंट। अब यहाँ पर मैं आपको रिटर्न्स दिखाना चाहूँगा जिसमें यस्टरडे या वन ईयर में आप देख सकते हैं निगेटिव Return है, लेकिन मैक्सिमम वन वीक हो चाहे वन मंथ हो या थ्री मंथ हो या six month, two year, three year सब में ग्रीन है, यानी कि पॉजिटिव Return देखने को मिला है। थ्री ईयर में सबसे ज़्यादा Return देखने को मिला है, वन फिफ्टी परसेंट तक का Return देखने को मिला है यहाँ पर इन्वेस्टर्स को। अब इसके बाद हम यहाँ पर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करना चाहेंगे। प्रमोटर्स के पास जो है sixty three point six two percent है, डी आई आईज के पास टेन पॉइंट फोर वन परसेंट है, पब्लिक के पास twenty five point nine seven percent है। फाइनेंशियल्स की बात अगर मैं करूं तो यहाँ पर कंपनी थोड़ा सा लॉस में है। कंपनी का अभी यहाँ पर आपको डाटा नहीं देखने को मिल रहा होगा, बट कंपनी का मेन चीज़ अगर आप समझें तो कंपनी अभी जो इनका प्रॉफिट है वो लॉस में भी है एक तरह से, जो क्वार्टरली रिजल्ट आया था, कैश फ्लो भी निगेटिव में है, लेकिन ये कंपनी अभी यहाँ पर जो अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है, एक अच्छा Return दे रही है, और क्यों हमने इस penny stock को चुना है उसके बारे में हम बात करें तो इस कंपनी में एक बड़ी कंपनी का एक अच्छा खासा Investment है। LIC की हम बात कर रहे हैं, वन पॉइंट वन करोड़ के करीब का Investment इस कंपनी में है।
हालांकि ये LIC के लिए बहुत बड़ा Investment नहीं है, लेकिन जिस लेवल की ये कंपनी है उसके अकॉर्डिंग काफ़ी बड़ा Investment आप मान सकते हैं यहाँ पर LIC की तरफ से किया गया है। और LIC जैसी बड़ी कंपनी या बड़े इन्वेस्टर कहीं पर भी अगर पैसा लगाते हैं तो सोच समझ के लगाते हैं, इंटरनल चीज़ें भी उन्हें पता होती है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि ये स्टॉक अभी करंटली अपने 52 वीक हाई प्राइस पे ही है, तो यहाँ पर इस वक्त बाइंग करना नहीं ठीक होगा, लेकिन जिनके पास अभी है वो होल्ड करके रखें और जब भी इसमें डिप आता है तो वहाँ पर आप एक्वायर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा चांसेस बन सकता है। और बड़ी कंपनी का Investment, LIC जैसी कंपनी का Investment, यानी कि ये आप कह सकते हैं एक भरोसेमंद penny stock है। इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you.